कि फंसन् ओवर्लोडिंग इन C++ ये हमारे आज के वीडियो लेक्चर का टॉपिक है जब हम C++ में प्रोग्रामिंग करते हैं तो हम फंसन्स बनाते है अब फंसन्स की ओवर्लोडिंग क्या होती है ओवर्लोड करने का मतलब क्या है किसी भी चीज को किसी भी चीज को ओवर्लोड करने का मतलब है कि जो उसकी कार्य करने की कैपेसिटी है उससे ज़्यादा लोड उस पर डालना उससे ज़्यादा काम उससे करवाना या उसको सक्सम बनाना यह होती है overloading तो function है वो कोई एक काम कर सकता है उसको कैसे overload किया जाए नमस्कार मैं रवी कुमार Lecturer Computer Science GPC डुंगरपूर स्वागत करता हूँ आपका आज की इस video lecture में और हम function overloading in C++ को Hindi और English दोनों में अच्छे से समझेंगे वीडियो को बीच में skip नहीं करना है चोटा सा वीडियो है और बहुती आसान सब्दों में मैं समझाने की कोशिस करूंगा Function overloading in C++ Function overloading C++ programming का एक important feature है जो हमें capable बनाता है कि हम एक ही function को एक ही नाम यूज करके लेकिन within parameters पास करके अलग-अलग काम उससे करवा सकते हैं तो यहां हिंदी और इंग्लिस दोनों में में आपको डिस्पले करा रहा हूं तो आपको आसानी होगी इसको समझने में function overloading in C++ programming feature that allows us to have more than one function having same name but different parameter list मतलब इसका सीधा सा है कि एक से ज़्यादा functions ऐसे होंगे जिनका नाम है वो same रहेगा अब हमने पहले पढ़ा कि एक से ज़्यादा function का same name नहीं दे सकते किसी परिवार में दो बच्चे हैं ठीक हैं दोनों का नाम ही रख दिया सुरेश तो अब कोई सुरेश बुलाएगा तो सुरेश उनमें से कौन सा आएगा confusion हो जाएगा दोनों बच्चों में कि किसको बुला रहे हैं हो सकता है दोनों आ जाएं या हो सकता है दोनों नहीं आए सोचे कि उसको बुला रहे होंगे उसको बुला रहे होंगे तो प्रोग्रामिंग में भी ऐसे है कि जब एक से ज़्यादा function है या कोई variable है कोई class है या object है कोई भी element है अगर दो से चीज़े ऐसी है जिनका नाम सेम रख दिया तो computer को confusion हो जाएगा कि किसको कॉल किया जाए तो इसलिए चाए प्रोग्रामिंग हो database हो कुछ भी हो हम एक से ज़्यादा elements के name सेम नहीं रखते तो फिर यहाँ पर क्या कारण है कि हम दो function का नाम है वो सेम रख रहे हैं तो यहाँ पर देखिए नाम तो सेम है लेकिन उनमें जो parameters पास कर रहे हैं उनकी जो list है उनकी जो सुची है वो अलग-अलग है जैसे कि हम देखते हैं इसमें example में आप इसमें हमारे पास किया है दो function है function एक ही है sum तो पहले इसमें हमने पास किया int a और float b ठीक है? दो number पास किया a है वो integer type का है और b है वो float type का है और sum क्या करेगा? इन दोनों को sum करेगा इनको जोड़ेगा तो पहले में पहला number integer है और दूसरा float है फिर इसी function को हम दूसरे तरह के से लख दिया sum float a int b बना अभी भी है क्या एक number float है और एक integer है लेकिन sequence change हो गई पहला number float आ गया दूसरा integer हो गया जबकि पहले में क्या था पहले integer था float भी तो सिर्फ हमने sequence change की है parameters भी change नहीं की है सिर्फ sequence change की है और sequence change करने से भी क्या होगा ये दोनों function है वो अलग-अलग माने जाएंगे एक नहीं माने जाएगा जब हम पहले integer बाद में float पास करेंगे तो पहले वाला sum function है call होगा और जब पहला वाला number float होगा दूसरा integer होगा तब दूसरे वाला call होगा तो यहाँ पर कोई confusion नहीं होगा दूसरी बात function overloading है वो compile time polymorphism है polymorphism हम देख चुके है polymorphism का मतलब होता है कि जब एक ही चीज अलग-अलग तरह का वेवार करती है उसको polymorphism बोलते है तो function एक ही है sum लेकिन अलग लगता है वेवार कर रहा है तो यह compile time क्यूं है देखो दो तरह की चीज़े होते है compile time होता है compile time का मतलब कोई भी event होनी है कोई भी गठना होनी है तो वो compile time पर हो जाती है जैसे syntax errors आती है हमारे program में तो वो compile time पर आ जाती है तो run कराने से पहले हमें पता रहता है कि हमारे program में यह errors है तो वो होता है compile time compile का मतलब संकलन करना किसी भी चीज़ को व्यवस्तीत करना अच्छे से जमाना उसको बोलता है compile करना एक होता है run time run time errors है वो compile time पर पकड़ में नहीं आती है वो जब program run हो रहा होता है उस time पर आती है जैसे exception exception को हम बोलते है run time errors ठीक है तो function overloading है वो compile time polymorphism है देखिए और example लेते हैं जिसे और clear हो जाएगा यहाँ पर हमने क्या किया sum नाम से तीन function बना दी तीनों के नाम तो क्या है same है लेकिन पहले में हमने क्या किया दोनों parameters pass किये वो integer type के हैं पिर दूसरे में क्या किया तीन parameter pass कर दी है और तीनों integer है पिर तीसने में क्या किया पहला integer है और दूसरा double है तो यह तीनों ही अलग-अलग माने जाएंगे जैसे पहले और दूसरे को compare करते हैं तो दोनों में क्या है number और parameters है वो अलग-अलग है पहले में 2 पास किये दूसरे में 3 तो ये अलग-अलग माने जाएंगे फिर दूसरे और तीसरे में क्या है number और parameters भी अलग-अलग है प्लस इनका data type भी अलग है पहले और तीसरे में देख लेते हैं तो पहले और तीसरे में पेरामिटर्स तो दोनों में दो दो पास कियें लेकिन पहले में दोनों इंटीजर है और तीसरे में पहला इंटीजर और दूसरा डबल है इसलिए ये भी अलग-अलग माना जाएगा तो इसका मतलब Function Overloading के लिए हमें क्या चाहिए कि या तो Parameters Pass कर रहे हैं उनका Data Type चेंज हो जाता है अगर Data Type अलग-अलग हो जाता है या Number वो Parameter से अलग-अलग हो सकते हैं या फिर उनकी Sequence अलग-अलग हो सकती है तो यह तीन तरीके हैं उनमें से अगर कोई सा भी एक होता है तो वो Function Overloading हो जाएगी वहाँ पर कोई Confusion नहीं होगा आप एक सी जदा Functions हैं वो Same Name के साथ बना सकते हैं अब एक Program कितरू हम इसको समझेंगे पहले देखते हैं यहाँ पर दो Function हैं सम नाम से लेकिन पहले में क्या है दोनों Integer पास कर रहे है और दूसरे में दोनों Double पास कर रहे है तो यह भी क्या हो अब Function Overloading हो गया पिर यहाँ पर वापस देखा हमने दो सम नाम से Function है दोनों में Parameters तो सारे Integer टाइप के यह हैं लेकिन पहले में दो Parameter पास किया और दूसरे में तीन पास कर दिया फिर देखते हैं वापस यहाँ पर हमारे पास दो Function है लेकिन पहले में हमने क्या किया पहला Parameter Integer और दूसरा Double है दूसरे Function में क्या किया पहला Double कर दिया दूसरा Integer तो एक integer और एक double parameter दोनों में यही है लेकिन sequence change हो गया तो यह भी function overloading कहलाएगी तो यह सारे cases है वो function overloading में माने जाएंगे इनको valid मानेंगे हमें याद यह रखना है कि जो parameters की list है वो different होनी चीए function overloading के लिए different का मतलब है नमबरों parameter से अलग लग हो सकते हैं data type अलग हो सकता है या sequence से अलग हो सकती है यह सब valid वाने जाएंगे function overloading में अब यहाँ पर हमें एक example देखते हैं उसमें sum नाम के दो function है तो यहाँ पर जो हमारे पास दो function है इन में कहा कि हमने parameters सेम रखें दोनों में और जो return type है वो लग कर दिया पहले में int है दूसरे में double है तो इसको हम function overloading में valid नहीं मानेंगे क्योंकि function overloading की सर्ती यह है कि parameter से वो अलग अलग होने चीए return type से कोई फरक नहीं पड़ रहा ठीक है तो यहां पर parameters दोनों में int है ने तो sequence चेंज हो रही है ने उसका data type चेंज हो रहा है ने number और parameters चेंज हो रहे है बिल्कुल same के same है इसलिए हम इसको function overloading नहीं मानेंगे चाहे इनके return type same अलग ही क्यों ना हो तो return type से कोई फरक नहीं पड़ेगा हमें return type देखना ही नहीं है function overloading के मामले में अब चलिए एक प्रोग्राम है उससे हम इसको समझते है has include io stream using namespace std यहां पर हमने aid नाम से एक class बनाई है और उसमे public हमने एक function बनाया है some नाम से return type integer है और इसमें दो पिरामिटर हमने पास कर दिये है int num1 और int num2 दोनों पिरामिटर integer type के हैं दोनों को हमने जोड कर return करा दिया है उनका sum return करा दिया है फिर दूसरा हमने function बनाया है उसमें हमने तीन पिरामिटर पास किये तीनों का ही data type integer है और यहाँ पर हमने return करा दिया तीनों का sum करके तो हमने दो function मनाए एक तो क्या कर रहा है दो integer को जोड की return कर रहा है और एक तीन integer को जोड की return कर रहा है तो क्योंकि यहाँ पर number of parameters अलग लग है देखिए return type दो दोनों का int है कोई फरक नहीं पड़ रहा हमें return type देखना ही नहीं है number of parameters अलग लग है तो यह function overloading मानी जाएगी तो हम इनको call करते है man function के अंदर हमने 8 जो class थी उसका obj एक object बनाया है और cout करके obj.sum और दो parameter पास के integer type के इसका मलब पहले वाला जो sum function वो call हो जाएगा और दोनों को जोड़ देगा 30 प्लस 5 35 कर देगा दूसरा है cout obj.sum इसमें 3 parameter पास की है 800.10 तो यह 118 118 return कर देगा तो यह हमारा output आ गया अब function overloading के advantages क्या है क्या lab होता है function overloading से हमें तो function loading से lab यह है कि एक तो code जो होता है हमारा उसकी readability improve हो जाती है अलग अलग function नहीं बनाने भई अगर दो number के किते भी number हो अगर जोडने का काम करना है तो जोडने के नाम से एक नाम से function मना देंगे सारे ठीक है ऐसे नहीं मालों दो number को जोड रहे है तो अलग नाम रख दिया है function का होगी उसको समझने में या कोई दूसरा इंसान उसको पढ़ता है तो उसको भी program को समझने में आसानी होगी तो एक तो readability जो पटनियता है उसमें सुदार होगा इसमें एक जो है code की reusability है वो उसकी हमें permission में लेगे allow करेगा code को भी हम reuse कर रहे हैं ना function का नाम वे वो ही रख रहे हैं सिर्क parameters चेंज गरें तो कोई confusion नहीं होगा माली जी यहां पर ही हमें तीन चार टाइप के aid करने के sum करने के function बनाने होते हैं तो चार पांच अलग अलग नाम के function होते तो सोचो एक तो उसको पढ़ने में समझने में कितना मुश्किल होता कि उपर function बना दी जब call कर रहे हैं तो call करते time देखना पड़ेगा चार तीन को जोड रहे हैं तो उस time पर function का नाम क्या था चार को जोड रहे हैं तो क्या है या पहला double आ गया दूसरा integer आ गया पहला integer आ गया दूसरा code का reuse हो रहा है तो यह सारे function overloading के lab है तो यहाँ पर मैंने हिंदी और इंग्लिस दोनों में ही बहुती आसान सब्दों में इसको समझाई कोशिस किये अगर आपको वीडियो पसंद आया हो आपको समझ में आई हुए चीज़े तो आप like कीजिए, subscribe कीजिए, share कीजिए और अगर आपको कुछ इसमें problem आ रही है समझ में नहीं आ रहा है तो आप comments में पूछ सकते हैं आपके कोई सुजाव है तो आप वो comments में दे सकते हैं Thank you